जोतीश एवा मुवास्तु आचारपंडित गड़ेश मिस्रा के अनुसार पूर्वे और उत्तर दिशा पानी के लिए अनकुल है इन दिशाओं में जल इस्थान टंकी या पीने का पानी रखा जाए तो घर में परिशानिया नहीं होती लेकिन इसके उल्टा यनि अन्न दिशाओं में पानी रखा जाए तो धन हानी और विमारिया होती हैं और घर में रहने वाले लोगों को परिशानिया वढ़ने लगती है वास्तू सास्त्र के अनुषार उतर पूर्व दिशा भी पानी के टैंक के लिए शुब है इस दिशा में पानी होने शेधन लाब होता है इसे घर उन्नती और सम्रद्धी देने वाला माना गया है उत्तर दिशा में पानी का टैंक या पीने का पानी रखा जाये तो ऐसे घर में शांती और शुब बढ़ाता है वास्तु के अनुशार पश्चिम दिशा में पानी का इस्थान होना शुब माना गया है इसे घर में रखने वाले लोगों की संपत्ती बढ़ती है दच्चिर पूर्व दिशा को भी पानी का टैंक लगाने के लिए उपियुक्त नहीं माना जाता है क्योंकि इसे अगनी की दिशा कहा गया है अगनी और पानी का में गंभीर वास्तु दोश उत्बन होता है दच्छर दिशा में पानी की टंकी या भूमी गटैंक नहीं होना चाहिए इससे परिवार में आशांती और धन हानी होती है दच्छर पस्चिम दिशा यानी नेत्रत्य कोड में भी पानी की टंकी का होना आशुब माना गया है इस इस्थान में पानी होने से घर में बिमारिया होने लगती हैं और कर्च भी बढ़ने लगता है ऐसे घर में रहने वाले लोगों को मांसिक बिमारिया हो सकती है विरो रिपोर्ट दिवेदर्शन्योज